दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए टेकर सोट चैनल को और बेल इकन को भी दबा दीजिए जिससे कि आपको सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलें दोस्तों बात करने वालों एपल न्यूस के बारे में कि कुछ रूमर्स हैं कुछ लीक्स निकल के आएं और आयोस 14 के बारे मे आप का आइफोन 12 के बारे में एक 13 के बारे में भी है आपके नेक्स्ट लाइन अप के बारे में जो आई-पैड की होगी इन सब दोस्तों मेरा नाम रिशा वर्मा आप देख रहे हैं टैकर सो तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि अब दोस्ता करें बात करूं तो अभी डॉल डॉल डीसी में सिर्फ नौ दिन बचे हैं और अगर आपको नहीं पता डॉल डॉल डेसी क्या है तो वह एक आपका इवेंट होता है जो की एपल और नाइस करता है डेवलपर्स के लिए यानिकि जो इसके फुल पाउम में व कर सके एपल की टीम के साथ उनके इंजिनियर के साथ तो उसमें अभी सिर्फ नौ दिन बचे है और उसी के अंदर जो पहले नियूज निकल के आ रही है वह यह है अपने यूस 14 के बीटा वन को लांच करने वाला है आपके डूल डीसी 2020 में तो कफेची नियूज है क्रीटर सब्सक्राइब निकल के आए हैं कि जो इसका डिजाइन होने वाला वो तो सेम ही होगा जैसे मैं अल्रेडी पता है कैसा होने वाला है तो अभी थोड़ा और पक्का होते जारा है कि डिजाइन ऐसा ही होगा प्लस इसमें कुछ उसने एप्लिकिशन के स्क्रिंशॉट भी शे सिर्केर कियें जिससे पता है कि सिम्सेटाइब वाली कि आपका ड्रूवल सिंस सपोर्ट करेंगी जैसे आप लोगा सिंगल सिम लगता है तो हमारे वो आइप्ट्वं के ही जो प्रो वाले वर्ड वर्स 120hz की डिस्पले होगी उसी के बारे में है जो कि काफ़े अच्छे आपकी न्यूज लिकाते हैं उनका ही ट्विटर पर शेयर किया कि आपके आइफोन के हाडवेर की टेस्टिंग होनी है मतलब फेस्टिंग होनी है वह हो चुकी है और अभी बाकी और भी टेस्टिंग होनी है कि आपके आइफोन 12 की नेम स्कीम होगी उसमें अभी तोड़ा सा सेम चीज देखने को मिली है कि आपका आइफोन 12 12 Max 12 Pro Max यह चार होने वाले हैं जो कि तोड़ा सा अलग है जो मैंने पहले बताया था पर उसके बाद वापस अब्डेट आ गया था अभी एक बार और कंफर् प्रोडक्शन है वो आपका जुलाई में स्टार्ट हो सकता है जिससे कि एपल जब सेप्टेंबर में अपना फोन लांच करेगा तो उस टाइम पर कम से कम जो नोन प्रो मॉडल है उनको वो अवैलेबल कर सके जितने जल्दी हो सके या फिर या तो आपका सेप्टेंबर में या फिर आपका उक्तूबर के शुरू में ही कुछ आपका कुछ तो प्रोडक्शन होना चाहिए जो कि आप अपने कस्टमर्स को दे सके तो उसके लिए भी हो सकता है जुलाई में उसके प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाए निएक्स लिक है वह आपके यह निकल गया घ्यारिये कि आपका जो आईफोन 13 होगा यानि कि 2020 वा इफोन होगा उसके ढूट फुल डिस्प्ले ऊगए इनकि ऊसमें नहीं होगी था जैसे मैं आपको नौॉच के वारे बता दिया नौच क्या होती है तो वह आपका अपने व प्र देखित हुस होता है यूद्ट की आपने अपने यज़ी को तद आलेगा लिक्स शेयों के और देखते यू आपको दो के में चाहरो है अगहले हैं उस Anyone आपकी साप एचरी और आप थे इंहें अट अबenta के Ben पर चाहरे मंतलब के साथ आreg् से सबस्क्राइब तो फिर भी बोला जा रहा है कि आपका यह ब्लैक में भी आज है आपका आइफोन उसके निकालने का सोच रहा है क्योंकि कुछ रूमर्स यह है कि आपको पोटलेस आपका आइफोन मिलेगा इसमा कोई पोट नहीं होगा सकता है कि इसके दबी के इसे ही वायर्लेस होगा नहीं होंगे आपका आपके 10 एирह निकल पर है एक बनिम्स इप कराने के बाकी आपके दाने के लिए सब्सक्राइब तो उसके बीत का कुछ निकल के आ सकता है नेक्स न्यूस है वो हमारी आपके आइपड के बारे में जो में आपस आइपड एर 3 है तो आपका जो नेक्स आइपड होने वाला आइपड एर 4 और आपका आइपड मिनी 6 जो कि आपके दोनों ही बहुत जादा फेमस हैं तो इनके अगले वर्जन होने वाले एर और मिनी के वह आपके जो डिजाइन आपका जैसे प्रो वाला मिलता है आपको वैसा वर डिजाइन मिलने वाला है बाकि अगर इसमें देखें आपके पोर्स की तो पोर्स में आपको आपको आपका एर 4 उसके अंदर आपको USB-C पोर्ट मिल सक जो आपके अभी 2020 में आने वाला है आपका ए 14 चिप तो इफ 14 आपकी होगी 5 नमेटर बेस्ट इन्हें आपको नहीं पता है तो मैं इसकी वीडियो बना दूंगा इसके बारे में आपके प्रसेदर के बारे में पर उसको नमेटर होगा आपका 5 नमेटर की टेकनलोजी बनेगी तो अभी हम बात यह चल दिये कि जो आपका नेक्स्ट इयर आने वाले हैं कि 2021 में वो भी आपका 5 नमेटर पर होगा पर थोड़ा सा इंप्रूब्मेंट होगी उसके अंदर आपका जो इफ 15 आएगा वो भी आपका 5 नमेटर पर आएगा पर आपका जो उसके अगले साल तो यह बहुत ज़्यादा बड़ी अचीवमेंट होगी देखते हैं अभी कैसा होता है आपकी लाश्ट न्यूस आज की वह यह है कि आपका आइमेक ने आइमेक लॉंच होने वाला आपका डवलो डीसी में यानिकि उसे रिवील करेगा आपका अपका अपर आपका अपर आ आपका आइपैड प्रो से इंस्पारड होगा यानि कि वैसे दिस्प्लेश देखने हो मिल सकते आपको इसका मतलब आपको बहुत नया डिजाइन मिलने वाला आपका आइमेक के अंदर क्योंकि बहुत टाइम बार लाउंच हो रहा भी है तो देखना ब्रू कैसा होगा तो इसके साथ बस यही आज की न्यूज इतनी है तो बस आज की वीडियो इतना ही मुझे अब आपको पसंद आई होगी और आपको इसारी न्यूज पसंद आई होगी आप थोड़ा एक्साइटीड होंगे क्योंकि मैं तो बहुत ज्याद हूं वीडियो देखने धन्यवाद व मैं मिलता आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते गुडबाए